ब्रेक के बाद घुमता हुआ आइना में आपका एक बार फिर से स्वागत है और अब बात जापान की जहां प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी दुविपक्षे बार्शिक सिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए तीन दिवसी आतरा पर पहुँचे मोदी का पिछले दो वर्षों में जापान का यह दूसरा दोरा है परमानु करार, बुलेट ट्रेन, साउथ चाइना सी ऐसे ही कुछ मुद्दे इस यातरा की सुर्खियां बनने थे लेकिन भारत में नोट बंदी के कारण परेशान लोग यह जानने में कोई खास दिल्चस्पी नहीं रख रहे है कि पिछली जापान यातरा में ड्रम बजाने वाले मोदी जी इस बार क्या गुल खिलाएंगे कतार में खड़े लोग तो खुद ढोल की तरह पिटा हुआ महसूस कर रहे हैं वैसे मोदी जी की इस जापान यातरा की उपलब्दी यह रही कि लंबे समय से प्रतिक्षित प्रमानुक करार पर हस्ताक्षर हो गए देखते हैं यह रिपोर्ट प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और जापान के प्रधान मंत्री शिंजो अबे की मौझूदगी में शुकरवार को एतिहासिक परमानु समझोते पर हस्ताक्षर किये गए दोनों देशों के बीच परमानु उर्जा के शांतिपूर्ण इस्तेमाल पर सहमती बनी है इस करार से जापान भारत में परमानु तकनिक का निर्यात कर सकेगा इसके साथ ही भारत जापान के साथ इस तरह का करार करने वाला पहला देश बन गया है जिसने एनपीटी संदी पर हस्ताक्षर नहीं किये है विशिशग्य मानते हैं कि यह करार भारत जापान के आर्थिक और सुरक्षा सम्बंधों को मजबूती देगा क्योंकि दोनों देश चीन का मुकाबला करने के लिए कमरकस रहे हैं विदेश मंतराले के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने ट्वीट किया है कि स्वच और हरित विश्व के लिए यह एक एतिहासिक करार है प्रवानु करार के अलावा दोनों देशों ने करीब 10 अन करारों पर भी हस्ताक्षर किये हैं जापान भारत को स्किल डिबलप्मेंट यानि कौशल विकास में भी मदद देगा जापान आने वाले समय में भारत में स्किल डिवलप्मेंट के लिए तीन संस्थान स्थापित करेगा जिसमें 10 साल में करीब 30,000 लोग प्रसिक्षित होंगे जापान यातरा पर गए पीएम मोदी ने वहाँ भारती समुदाई को भी सम्बोधित किया और नोट बंदी पर अपना बयान सामने रखा भारतीयों द्वारा आयोजित एक स्वागत समारोह में पीएम मोदी ने कहा कि मैं एक बार फिर यह घोशना करना चाहूंगा कि इस योजना के बंद होने के बाद इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि काला धन रखने वालों को ठिकाने लगाने के लिए और धंड देने के ल मोदी ने साफ किया कि सरकार ने या फैसला काले धन की सफाई के लिए लिया है किसी को तकलीफ देने के लिए नहीं मोदी ने सरकार के इस कदम को देश का सबसे बड़ा स्वख्षता अभियान करार दिया है लोगों की तकलीफ पर प्रधान मंतरी मोदी ने कहा कि मैं अपने देश के लोगों को सलाम करता हूँ मैंने लोगों के समक्ष आने वाली परिशानियों पर लंबे समय तक विचार किया लेकिन इसे गोपनिये रखना भी जरूरी था और इसे अचानक किया जाना था लेकिन मुझे कभी यह नहीं पता था कि मुझे इसके लिए शुब कामनाएं मिलेंगी शुब कामनाएं तो पता नहीं मोदी जी तक कैसे पहुँच रही है लेकिन उनके मजाग की आदत पर हैरानी होती है कि वाकई उन्हें आम जनता को हो रही तकलीफ का कोई अंदाजा है या नहीं कल कुछ जगहों से खबर आई कि गंगा नदी में लोगों ने 500 और 1000 के नोट बहाए इस पर पिये मोदी ने चुटकी लेते हुए कहा कि पहले गंगा में कोई 54 नहीं डालता था और अब 500 तथा 1000 के नोट भी बह रहे हैं बेमानों को लगने लगा है कि बैंक में जाने से अच्छा गंगा जी में जाना है पैसे मिले नहीं पुनितों मिली जाएगा हैरान परेशान जनता पता नहीं इसका टाक्ष पर क्या सोच रही होगी कही यह मजाक मोदी जी पर भारी नपर जाए तुम आज हसते हो तो हसलो मुझपर ये आजमाईश न बार बार होगी मैं जानता हूँ मुझे खबर है कि कल फिजा खुशगवार होगी आज के लिए बस इतना ही अगले हफ़ते फिर मिलेंगे खबरों के नए आइने के साथ तब तक देखते रही है डिवी लाइब जासबना है